जाहे बच्चे हो या फिर औरत, उनमें से एक भीना बच्चने पाए, काट दो सबको! भरोसा रखिये मालिक, आज उनमें से कोई भी बच्कर नहीं जा पाएगा, हम पूरी तरह तैयार हैं! कर दिस खर技 धाी नहीं भी तो करेंडिये मालावा मुझ्वर स्प़ाепे बचाहाँ वनमें बच्छे कोईほ немного कि शेरा नहीं एक ये खोरी तरह आपाएगाँ जाज सेड़िये मालावाँ मिर अर नहीं अर आप जमेखेग देलिए पाएगां मीन झनमें लुटाता हां छोरी डाल वारों भारों हो डूल कर दूह sectयरांग कर दो अजर वारों है अब आफ हंप क्वार्बोजिन! भूप्सथ्ण पगसिट क्वार्बोजिन! पहले पगसिट क्वार्बोजिन! इसफान चैस? पॉप पॉट यग आबाई तेरा भाई फोन क्यों नहीं उठा रहा क्या हुआ है शायद उन से मिस हो गया भाई लेकिन हम से मिस होने की कोई गुंचाइश नहीं है तो फिर जल्दी करो पतर के उन से मिस हो का हुआँ झालë अज़ी भॉख रखे ले अज़ी जय खेखे अज़ी जाती है रहाँ और ये देखे अज़ी खिएखें क्योंकर वाके लोगे यालवाई यामा अजिली आब ङालेगा आफू हो गो आफू यहला है भा आफू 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 कि अ कि कि अ कि अ C और हो अ कि अ कर दो कर दो कर दो हीरो मानिक्या हीरो मानिक्या Is it met with a plan in the action Ain't nobody in the world got its passion I keep making, dashing star मानिक्या, मानिक्या कि अब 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 आन वे Everybody gonna say his name गुद्धाश चपाश्वार्म काड़ने शाझे को जब गई कैसे करी दो है विल्क सब्सक्राइब जाचा अब सब मुद्धावन है क्लोड़ने दो फिर संवेंग कुछ तर इक जंद दो छागाई टावने यायर ус विंहें है हुण झाल ने पॉस्ट चीज़ अचार फूस्ट खिल्हार नहीं आए एसले खिल्हार इसले एसलेख जो चुर्थ आए अब यह तब क्यों नहीं आई? मैं आई आई नहीं आई आई कि अंचिय ओी चौकापक करें लडाएंAg जाsın जासंथ चौकापक साहब जाएंचा मैं है इंच अँछले की डिर्शниц Ahard मैं आजाएंचाराई covenant खुटं। खाएंचान, ay दोल दोतम प्रेंच का वसाँ आजे कि अटेपनों कूस झाली ठाबें जहाँ,ายए क्चुमे ये? यवे इव रे थेछोंगरे। एपदीट व झीम क्ष और सुफubscribe? झाली वाँ इकु Deeper ये वे लिता थो Betty झालीकर व झीम क्षीव झाली जहांते हम एंवाइ मेनसे हम भी और खालके इता है। यज जुवर और फिए। है सर अजब बिन चुलेकश अढ़ इस फिर अधना, प्रॉड़ाrend अजब आख़ की लिए। रहीं कोईश रा एव इस अच्छारा है। अजय चुक्सी विए और कोष्चू एँ जुद सॉ राइट कि अपाइट आप एट करोल एट शॉक्स पाहा है मझी विए मनिश्या सकता मा प्रैम में नहीं और भी और प्रोग्राम में नहीं हाँ विए इसका है? नहीं यार मैं बहुत थक गई हूँ यूगाइस करी ओन ओके बाइ एए है सर्व श्यल्वी सर्व गो फर द्राइव सॉर्य प्लीस दोंट बी इस गिवन तेक अगिव वाट यू वाट अगिव वाट वाट यू वाट सॉर्य आम नॉट दोस टाइपस मेरा हाथ छोड़ो तो इंदुस्तानियो सुबह तक के लिए मेरी हो जाओ देखो जो चीज मुझे पसंद आती है या तो मैं उसे खरीदता हूँ या उसे छीन लेता हूँ तुमने जो मांगा मैंने वो दिया और अब तुमारी बारिया ठालें लीव माई हैंड हैंड वो वो चेल हिंदुस्तान में कितना भी चीखो कोई मदद के लिए कभी नहीं आता तो ये तो विदेश है तुम चाहे जितना भी चीखो चिलाओ कोई फरिष्टा तुमारी मदद के लिए यहां पर नहीं आने वाला लीव माई हैंड जंगले बिल्ली मुशे पसंद है हैंड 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 विकार में इतना चीख रही हो कोई नहीं आने वाला चाहँ चल्हूाँ बाद बाद आ रखिर गोड़ में इने अच्छीड प्लाद इने डिलिवार्श हुआ जिन्च वेत बाद प्लाद प्लाद चाँ मनिक्या, मनिक्या जिट जिब जिल्ज वेख गुआ इन्रें विवडरी ग्लाद अप्लाद लेख जिसमेव मुल्क चाहे कोई भी हो, अगर हिंदुस्तानी लड़की मुसीबत में हो, तब उसे बचाने के लिए कोई न कोई फरिष्टा वहाँ जरूर पहुंची जाता है सब्सक्राइब फरिष्टे बिजी हो, तो उनकी ड्यूटी मैं करता हूँ सब्सक्राइब फरिष्टे आते होंगे, बट तो यू नो हो आएम, सिंगपोर का किंग, कार अफ सिंगपोर सेनेटर्स अनली सण, स्पोल प्राट, राहूल ओ, ही नूज मी, जानते हुए भी से बचाने आया हूँ, मारोगे क्या मार्पीट से प्रॉब्लम शुरू होती है, कभी सॉल्व नहीं होती है, बच्चे आराम से बात कर लिने से हल निकलाता है इनने तुमने कितने पैसे देकर खरीदा ये मैं नहीं जानथा लेकिन ये समझ रहा हूँ कि तुमने इने अच़े खासे पैसे दिये हैं पहले ये आएगा, तुम्हें एक पुश, इसे एक पंच, ये पांच सेकंड हवा में रहेगा, फिर जमीन पे गिरेगा नेक्स्ट ये, आपने दोस्त को देख कर चुपने ही रहेगा, ये जोश में आकर मुझ पर हाथ उठाने आएगा इस हद से वहीं ब्लॉक, सॉलिट सा एक किक, यहां से सीधा हवा में ट्रावल करके, उस दीवार से टकराएगा ये सब देख कर उसका खुण खौलेगा ये सीना फुलाते हुए आगे बढ़ेगा उसी तरह का एक ब्लॉक, सीने में एक सॉलिट पंच इस वहीं और ब्लॉक रखौलेगा झालने तरह के पावजुद पावजुद, अच्छच्छीब फियर नहीं होता, व्री hwaf साथ अटैक करते हैं तुम लोग क्या सोचते हो मैं सिर्फ डायलोग बाजी में इस सीन खतम करूँगा कवर देख कर किताब का पता कभी नहीं चलता है यारो तुम अब भी अगर अपना इरादा नहीं बदला तुम अफसोस तुमें मेरा सामना करना ही पड़ेगा हिम्मत है तो दिल को प्यार से चीतो एवरिधिंग इस आट फो सेल तुम अगर प्यार बाटोगे तो बदले में प्यार मिलेगा हुआ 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 ह में वाड़ा है अब्रूम्रांचर्ण लाए प्रण्ट्राइब का याद्ट्राइब और आफ तांक्स लॉट अंडिशा अंडिश्ट्राइ आपनियाथ तो पताँ नाच क्या हो जाता प्रिलाक्स मुंबे कियो नहीं, बंडार धारा के… गाउं कियो ब्यूटिफुल लड़कियों को रात को सम्हलना चाहिए Keep smiling एक हबते से तू परिशान है वो कौन है ये तू नहीं जानती वो मिलेगा या नहीं ये भी नहीं जानती वाया यूर वन थेंकिंग बाउट हिम forget him वही है हाँ वही है पैचाना क्या ओ इसी अरिया में कही घर है न तुमारा I remember dropping you उस रात वो गुंडे तुमारे साथ तुमारा नाम देखो कैसे चांस मारा है तुम पे Manisha? Manisha, right Look at this coincidence इसी अरिया में मेरी गाड़ी को खराब होना तुमारा नाम Coming dude One second So what's up? Strange.. By start You know what a coincidence I know By the way girls I am Jay Hi Hi अब तुम नंबर मागोगे Flirt करोगे Blablabla Right? आब बहुत दूर का निशाना लगाती है So.. Coffee? You have a coffee, we'll join you soon Bye Bye Oh My wife is all ready So.. Let's go Some other time Some other time And then.. Jay? So.. Hi girls Hi Bye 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 Uh.. Sorry.. मैंने वहाँ आपको coffee offer कर दी Willkul old fashion How about some.. Dinner.. A wine? Sorry Jay.. घर जाकर डस्टिंग करनी है Cleaning करनी है Some other time Some other time Salt वोल्ट सब सही है हाँ हाँ ठीक है हाँ ठीक है आस्मान में देखकर स्टार्स काउंट करना पसंद है आस्मान में देखकर फ्री वर्त में म्यूजिक सुनना पसंद है इसके अलावा Sorry.. मुझे इतनी इंफमेशन मिली Sorry Manisha But he's been so sweet इसलिए हमने थोड़ सी इंफमेशन देदी Okay.. Can we eat now? स्टार्स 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 व्यूब By the way, what is the program tomorrow? I mean, I'm having a party on the weekend It's going to be good fun So, what are you going with me? Um.. I know.. Next time.. It's always the next time But anyways, I'm going to this road So just in case If you want to go with me Then.. You can Okay.. Bye.. Hey.. Nice breeze You're okay? I don't feel like Something wrong? Nothing, Jay.. Actually, this is the best time of my life Life is always like this.. How good it is, right? This is our idea, Manisha J. Yes.. Past now, I have thought that I've never thought of it Or it will never happen My family My family My town And all these people And all the people And all these people And all these people And all these people So, we don't want to love the people To get a drink तो बहुत मुश्किलों का सामना किया पढ़ाई खत्म होते ही फिर से उसी नर्क में जाना होगा मुझे तुमसे मिलने के बाद दिल करता है खुशी से जीऊ लाइफ को हैपिनेस से पूरी तरह भर दूँ हसी खुशी जीने में क्या परेशानी है यहाँ जितने दिन रही हसी खुशी रही पर यह खुशी मुझसे बहुत जल्द रूट कर चली जाने वाली है जै आप एब स्मॉल रिक्वेस्ट यह जो कुछ शुरू हुआ है उसे यही पर रोक दो बेटर होगा तुम मुझसे दुबारा मिलने की कोशिश भी मत करना सॉरी जै यू हाव टू फर्गेट मी लेकिन मुझसे लेकिन हर कोई इंडिया से पढ़ने के लिए फॉरेंग जाता है पर तुम फॉरेंग से इंडिया क्यों आया हो एक लड़की खादिर सर है हाई सूजी हेई रीटा है ची क्या यार लगता है खाकी के कोई इज़त ही नहीं है पता है ना एक बर सिंगम के हीरो ने भी ये खाकी ड्रेस बेंड के एक्टिंग की थी सूपर स्टार से भी उपर निकल गया वो ये बेवकूफ लोग क्या जाने है थू एक मिन एक मिन आपका ही चेहरा आपकी ये हाइट ये लोक ने ने कोई चांस नहीं है वो मूचों के ताब और आपकी खुर्दरी और छोटी-छोटी मूचे और ये चॉकलेट फेस जाओ यार तुम क्या मुकाबला करोगे उससे आप किसके बारे में बात कर रहें किसके बा एक लंबी कानी है हुआ यहां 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 से उनका ट्रांस वर कर दिया लेकिन उनकी जाने गवाद मेरी जंदी हराम हो गई गली काई के गुंड़ा मुझे एसी पी चतुर्वेदी समझता है और सब मेरा गला काटने के पीछे दोड़ रहे है उसका डिबाटमेंट वाले क रहे हैं प्रोमोशन लेलो वाइं दूस्त वी पोस्ट का फाया था मैं क्यू था हूँ आपका निए बहुत अब्ले जब जी करता है आता हूं और जी हां और जीप गरम करने लोट जाता हूं और एक सिक्रेटा हूं यहां कॉंपिचिन बाट कम है बोस्तु सब्सून हे चाह बादा हाथ चालाने पसेंदे, बॉस वो लोग कहा है? क्लास में होंगे भाई उन्हें उठाकर मेरे पास लाए साब का ट्रांसफ़र यहां से क्या हुआ कि छिपकली, बंदर, भैज, उूट सब के पार निकला है पता नहीं से रोकने वाला कब आएगा भज बंद को बंदर, उन्हें भाएगा आद पीड़र आखऑ़गर नहीं वयद़र आज़र आवर पाएगा किया रहे, कहा भागे जा रहे हो, बॉस से दुश्मनी लेकर जिन्दा रह पाओगे, यह तुम लोगों के लिए लास्ट पॉर्णिंग है, उनके बदले मैं तुम लोगों को माफ कर रहा हूँ, दोबरहे हैं नजर मात आना, चलो निकलो यहां से, निकलो यहां से, कौन है रह इस तरह के मामुली लोग भी आपसे पंगा लेंगे, तो आपका लेवल कैसे मिंटेन होगा बॉस, इस तरह के लल्लू पंजु लोगों को मारने के लिए आपको यहां आने की क्या जरूरत थी, यह मुस्टंडे यह सब हैंडल नहीं कर सकते, यह, चलो निकलो, निकलो, चलेगा आरे यार, क्या हो अजीजू? जीजा कंचिता जलाने के लिए यहम दूस लोग आ रहे हैं, तुछा अंदर जा जगताप जगताप नहीं सहाब, प्रताप यह वही, ओफिस जा रहा है क्या और कहां जाओंगा यह विजा है मेरा फ्रेंड हे डूड हेलो सर, लाइस है स्टाइल हे, थैंक यू हमारे ओनर, वीर प्रताप सिंग वैसे तो मैं वीर प्रताप सिंग ही हूँ लेकिन इनके आने के बाद टॉप वाला वीर को कट करके डाउन वाले सिंग को साइड करके सिर्फ प्रताप को ही मैंने रखा है देखिए, इतना ही है बेकार कॉमेडी बंद करो और जाकर हम दोनों के लिए चाय बना कर लाओ हम उपर ही बैठे हैं हेलो सर, चाय बैंक जाने का टाइम हो गया है चाय मैं बना देती हूं जी जैजी नहीं, आप बैंक जा रहे हो न, इसलिए चाय तू बना कर देखिए जल तू अंदर जाओ काफी भी तू ही बनाईगी तू ने ये सब का बनाना सिखा चल अंदर यहाँ एक ही बेड्रूम है और उसमें जगह नहीं है तुम यहीं कहीं अड़ेस्ट कर लो गंदगी में रहने की आदा था तूम लोग को बेड्रूम के हो चाहिए यहीं पड़े रहा न, बेड्रूम में यह मेरे साथ रहेगा अरे राजो कहा गया, कहीं दिखाई नहीं दे रहा बस थोड़ी दिरम आई रहा है भाई लोग, चाहिता यार थे टेक इट पांसो रुपे भार और दो हजार रुपे खाने का लगेगा एक स्ट्रक इस बात का, वही एक रूम तो इस्तमाल कर रहे है अच्छा मजाग कर लेते हैं भाई साब, ठीटर खाली है यह सोचकर कोई अंदर फ्री छोड़ता है क्या टिकट लेकर ही जाना पड़ता है न, वैसा ही है यह जकताब जकताब नहीं सर, प्रताब कल मेरा बर्ड़े है अरे, हपी बर्ड़े सर, कॉंग्रेचिलेशन्स अपने बैंग से कल एक लाख रुपे लाना मत बोलना एक लाख रुपे, काए को हो? पार्टी मनाने के लिए कितना बढ़िया है, तुमने मेरे चितने उडा दिये क्या हुआ, क्या हुआ, तु इतना क्यों मसरा है बले ही उपर वाले ने मुझे ताकत नहीं दियो, फिर भी मैं आजी नेशन करने के लिए अच्छी सोचती है बहुत बढ़िया, लेके आजाओंगा मैं, पार्टी मराएंगा हम लोग अलो, नमस्ते, कि अधर लागा अधी बढ़्ड़्डेशन्स तुछर दिविश करना है पका अधी बढ़्ड़ शीवा थैंक्यू यह अधू अधू जिए ती पुट अवा पुट पु leह पु Log़ सुर्य पुट पुट बढ़ास रहम बढ़ास बुजर्ग क्या है कि बंदर कितना भी बूड़ा हो जाए गुलाटी मारना नहीं भूलता मैं आपसे काफी इंप्रेस्ट हुआ इससे पहले मैं ऐसा नहीं था भालता तो फिर कैसे थे तो श्क्राद मेरा प्रदा भी कुछ और था नहीं तुरी इसे प्रेस्ट कि आइए आड़े काफी है इस प्रद टेश्चिशा इन गुलाजिशा अब डिष स्ट प्राइब इस था प्रेस्ट कि आए बेस्ट दाने के अगयए जिफ्षें मैं ऐसे ब्याल गाड़ी से मज़ रहा था, मुझे नहीं पता की वो जीफ है, जब इस ओनर की काड़ी मर्सरीज आती है तब तो रास्ते में ये खताना लेकर ख़ड़ा हो जाता है, चल पठा इसे, खताना, हमेशा ये डर रखना, मैं कौन हूँ, बीर प्रताफ सिंग हूँ, बात यही खत्म नहीं हुई, अगला एपिसोड देखें, एए शिवा, क्या होगा, सर, क्या है, सर, क्या है, बीर की बटल, नहीं, मैंने तो समझा था, ये फिनाईल की बाटल है, मैं तुझे और कितनी बार समझाओ, तुभारा कभी इधर बीर की बटल देखा ना, तो थो निकल, भाग यहाँ सर, आप, घमन था, घमन था सर मुझे, बैचलर लोग तो पीयर को निवो पानी के जैसे पी जाते हैं, सिगरेट का पूरा पैकेट पी जाए तो भी ठीक है, लेकिन उसे देखकर हमें चुप रहना चाहिए, नहीं रहते हैं, घमन जो है, निक सिन देखें झराइ, वरष, पढाइ, शर्ष, उर्ष, सर लोगाँ, सबें, मजा सबने था, था जड़े, सरहररई, भी जवांज बज़ा है, ढबने झा घरन लड़की है, वस घर में इतनी रात आरे का तून्हें हिम्प कैसे की, चले, काम करतू, pulsing. मेरी बीवी और साली अंदर बैथी है इसलिए तो छुपय चाप सीरा अंदर जा जा आ के जा रहा है कि तर जा रहा एक जाने के लिए पुलेट की तरह अंदर गुज़ा जा रहा है एंक्री आतर नहीं है कि बुद्धी नहीं है कि सुणों हलो नात में तु बहरा हो जाता है क्या इतना ही ने वो मुझे पर बरस पड़ा और मेरी हटी पस लिए कर दी है सच कहों तो कोई कुछ भी करें उससे हमें क्या करना है सर अंक्यू टांगला ऐसा भी लोग मेरे जैसा ठीक पांच बजे आकर कुछ दे निउस देकर जो मिला उसे खाकर सोजाते है ऐसा थोड़ी होता है है कि ने उनकी मर्जी उनकी जिंदिगी सर ए तू ऐसा क्यू कर रहा है अगर हम यह पूछने जाहे तो मेरे जैसे ओनर का यह हाल ऐसे कैसे आसपास रहेंगे सब के अंदर डर मेंटेन किया हुआ है अपने हमेशा प्यार से करीब रहते हैं इस तरह डर कर दूर नहीं समझे ना बॉस थैंक यू अचा बॉस आपकी लाइप में यह गैंग और लफडे ही है और कुछ इंट्रेस्टिंग नहीं है इस तेज में इसे जदा इंट्रेस्टिंग और क्या है गर्ल्स गर्ल्स Excuse me Can we dance? Sure Try करके देखो It's a magic Shiva, may I dance with you? Come, come on और लेखो और लेखो Come on now, let it go Come on now, let it go जादू किया होगा इससे पहले कि वो हमारी हवा निकाल दे बहतर होगा हम दूसरे कोई ऑपचन ढूंडी लए लुंगी डान्स लुंगी डान्स लुंगी डान्स लुंगी डान्स रह गया था मैं वही देने आया हूँ अरे नहीं भाई साब आप मुझसे नाराज है तो आप चार चाटा लगा लिजिए लेकिन आप जो एक्जा दे रहे हैं उसे देखकर मुझे बड़ा दर लग रहा है बतारी यह ले लो यह शिवा अलग यह वो शिवा अलग था यह अंडिट प्रसंट यह यह चेंज वस्वत्थ होना चाहिए था क्यों ऐसा क्या हूँ अपर बाई साब कहां पे अरे वो वो भी दर गाउं से आगे वो सू-सू-सू अलतान पेत में अरे वो तो हमारा गाउ है तुम्हा तो किस बात कर लिया है आप हमारे घर में रहेंगे तुम इतनी इजब दे रहे हो तो मैं तुमें ना कहकर तुम्हारा दिल नहीं तोड़ूगा तो किस सर्थ मैं गॉटल में रहूंगा क्या अकल का धीला है लाख रुपए लाख रुपए दिये मैंने ट्राइंसफर के लिए आप अधियो इस नलाएक के अलाद ने जिस तरह मुझे गोली दे कर मुझसे लाख रुपए खर्च करवाए हैं उसके पदले मैं इसके घर में आएक का तीन गुना अगर वसूल नहीं किया मैंने तो मेरा नाम वीर प्रताफ सिंग नहीं है अधिया प्रताफ सिंग नहीं है गर जा रही हो अवर्थिंग वी फाइन ओके थांक्यू अधिशेश के लोग हमें मिल गए है भाइया आखे खोलो और देखो यह कोई नहीं गर के चिराक के बुझने का दर्द सहा नहीं जा रहा उसे याद करके रोल्स तिल तिल कर मर रहा हूँ आज तुम भी देखो कैसे दुश्मन के टुकडे टुकडे करता हूँ भया जुझने तुम तुमा स्थमन के लिए ओुमर कर तुम और सत्रूम practitioner. ऑा्रons भी समखजक्ष़ यहा हूँ स्थमन के दो ऊर्द संवब्स आपकी ऐसी हालत करने वाले उन कमीनों को जब तक एक एक करके काट कर उनके टुकडे चील कवों को ना खिला दू तब तक मेरी शाती में बदले की आग दबक ही रहेगी किसी को जिन्दा नहीं छोड़ूंगा ब्रो यार अपने को तीस दिनों के छुट्टी मिली है क्या कहता है सिंगापूर होकर आए एक महिने के लिए सिंगापूर कौन जाएगा प्रो सोच रहा हूं यहीं कहीं घूमाँ इससे बेटा नहीं तो मेरे साथ मेरे गाउं ही चल्ट इतनी जल्दी तायार हो गया एक मिनट का वक्त दे यार मेरी पैकिंग पूरी देई होई है अब चल्ट उसने कहा चल्ट तो देखा कैसे एक मिनट में कपड़े बदल लिए इसके चेहरे से लगता है यह कुछ गड़बड करने वाला है यह असल में है कौन नाइस हाउस लगा जुटा दूट, हम लोग आ रहे हैं इस खुशी में हो ना वो मुर्गी या बकरा जरूर हलाल हुआ है आजा कैसे है पापा? अकेले कहीं आने जाने की कोशिश मत करना, हालात कुछ ठीक नहीं है, समझ गए? ठीक है पापा, पापा ये मेरे फ्रेंड है वीजा है हलो अंकल फॉरें रिटर्ण है इसलिए कुछ पता नहीं, चल अंदर चल ओर भुवस्वा शिवा मा मेरे लाल, तुझे अभे खार की याद आई एक बार में नहीं सोचा कि तेरी मा का क्या हल हो आओगा वह सब छोड़ा, मा ये मेरा फ्रेंड वीजा है नमस्ते बेटा, अरे अरे रहने दो साक्षा देवी का अवतार है, सालों बाद ऐसा लुग देख रहा हूँ तुम लोग में कुछ खाया भूख इतनी लगी है तुम लोग कमरे में जाओ, खाना तयार होती है, मैं आवाज देदू है ठीक है अरे वाँ, छोटी माँ हहाँ कैसी है आप बिल्कुल ठीक हो शीवा यह मेरी छोटी माँ छोटी माँ इनको देख देखकर तो लगी नियरा ना कि यह ना है बाद सी म्रत अत्राज होती तो मान भी लेता लेकिन छोटी माँ थो बिल्कुल अलो अंकल भाया तू यहां का वाई वो सब छोड़िये नया स्टाइल नए कपड़े हां किहा करो यह कमाद इसका है मेरा फ्रेंड विजय मेरे बेहन मनीशा छोटी मा की बेटी बेबी बदलाओ वे उसका कारण यही है चाचा जी यह मेरा फ्रेंड विजय है हम साथ में पढ़ाई करते हैं यह गाओं है तुम्हारा शहर नहीं सौरी डूड यह तो एगम दिंचर है देख भाई चाचा जी से ज़रा सौधानी रहना यह कोई डॉन है क्या छोटे बाबाब ही है यह ना चल्ड जय कुद का ख्याल रखना यह हमारे पास एक ही लाइफ है मनिशा यह पुनर जनम की बाते मैं नहीं मानता इसी लाइफ को अ क्यां गreetफ है कि कॉछसाल लंकिमा खेल आलत जो कॉछसे करते लिए एप्षिप siya बाड़ा इस भाइया को जा समा नहीं है घर के सारे लोगों को बदलना I know पर भी कोशिश करते हैं इनीधें शीत करते हैं उनीधें यह पॉसिबेयभING Bay-by हमारे आदमियों को मार कर इस बार दुश्मन ने सारी हदे पार कर दिये भाया आज के बाद मुझे वीरा के हर कदम के बार में पता चलना चाहिए माद दुर्गा की कसम उसके सर की बली नहीं चलाई तो जा नमस्ते जी नमस्ते नमस्ते सार नमस्ते मुस्सा प्रताप सर मुस्सा प्रताप नहीं प्रताप सर आप मुझे मुस्सा मुस्सा कहकर क्यों बुला में सर इस इज़त अफसाई के लिए बहुत शुक्रिया इज़त की बात छोड़ो तुम हमारे आत्मी हो यह अगर हमारे दुश्मनों को पता चलेगा तो तुम्हें कार्ट कर रख देंगे ओके बाय लव यू ब्रो साही टाइम देखकर तुम्हें मेरे घरवल्दों से मेरे प्यार के बारे में बात करनी होगे प्लीज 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 यार अभी अभी तो प्यार करना शुरू किया है पहले कुछ दिन एंजॉय करो वाट्स था हारी नमस्ते कैसे आए आप वीर प्रताप सिंग जी को हमारा घर इतना पसंद आया कि इन्हों ने एक साल देने का फैस्टा कर लिए और हमारे पापा भी ऐसे ही है वो इन्हें इतना पसंद करते हैं कि इन्हें मुस्सा बूलाते है ऐस सर ये मुस्सा क्या होता है अब की पीतर जी मुझे लंगूर कहके बुलाते हैं हाँ मैं मुस्सा का मतलब बहुत बढ़ा आदमी समझ राथ था उन्होंने मेर करेक्ट नाम भार मिस्कुल करेक्ट है हलू विजे को मैंने अपने प्यार कि सारी बाते बॉत अब में टेंचन लेने की पूई जाए तो मैं कितना अच्छा था यहां के तो मैं बूढा ऐसा लगता हूं सर क्या करूं सर एक लाग रुपए देखर ऐसे नरक में अपना ट्रांसफर करवाने वाला सबसे पहला महा बेवकूप मैं ही हूं अपने इमाजिनेशन में अपने आपको लेकर जरा सोच करें अब क्या होता है इन जानवरों के गौव में मीठे बोलत तूर की बात है यह तलवार और चौपर से बोलते हैं जैसे पेड़ की टहरनिया काटते हैं सर उसी तरह यहां पर लोग हाथ और पैर काटके फेकते हैं और अगर समझाने जाओ को मदर सिस्टर सब लोग अलगी तेवर में बाहर निकल कर आजाते हैं और कहते हैं कौन हो तुम इतनी तकलीव है तो आप जाते क्यों नहीं है सर हम लोग बैंक पालें सर उधार लेकर फरार होने वाले नलाइकों को जैसे हम दभोश लेते हैं उसी तरह मेरी जान पर जब बन आये तो मैं यहां से भागने का आइडिया बिना सोचे रह सकूंगा सर सोचा था क्या सोच था वाटर में जाकर सेटल हो गया था सर यह लोग आकर मुझे मार मार कर हाथ पैर बांद कर एक पूरी में भर कर साइकल में लाथ कर यहाल आकर फिर से लाश की तरह पटकती है था सर और माने पूछा तो कहते प्यार है सर इन अलाइकों का खाल उठेड़ कर भूसा पर कर जलाने को दिल कर रहा है सर सर जो कुछ भी मैंने कहा वो यहां केसी ने सुना तो नहीं ना मैं बता तूं क्या अपनी दुबार बत रखे अलवक मुझे डराते रहते हैं मैं तो चला यहां से मालिक आ बेटिया यह मेरी बेटी है इसका नाम पदमा है इस वर्ष परिक्षा में यह पूरे सिरे में अवल आई है यह और आगे पढ़ना चाहती है मालिक अभी जु नया कॉलेज बना है वो लोग बहुत फीस मांग रहे हैं इसलिए अब एक बार उनसे बात कर ले तो बह क्या बुरा है मुख खोलने से पहले इंसान को उंच नीच का फर्क पता रहना चाहिए आज पढ़ाई के लिए मदद मांग रहे हो कल हमसे इसके लिए रिष्टा भी मांगोगे तो क्या हम दे देंगे मेरी बात मानो इसे इसकी मा के साथ काम पर भेज़ दो मा अब खड़े क्यों हो चलो जाओ ठीक है ठीक है चल बेठी यहां लोगों का ब्हेविर कितना अजीब है किसी को भी सॉफ्ट तरीके से बात करना तो आता ही नहीं जैसे मुझे बदलाए नहीं भी बदलने की सोच रहे हो क्या गुंडागर्दी भुलाकर मुझे तो प्यार करना सिखाया लिकनी ने जिन्दगे भर नहीं बदल पाओगे बदलूंका लाइफ इस ब्यूटिफुल डूट बदलूंका फातिमा इस तरफ किस लिए आ रही है शायद उसे पैसो की जरूरत है सुनिये सुनिये मालिक मेरे लाख नाना करने के बावजूद मेरे शोहर पूरे जिन्दगी आप के लिए इस घर के लिए दुश्मनों से मार काट करते रहे और इस दुनिया से चल बस है विद्वा होने के बाद भी मैंने अपसे कभी मदद नहीं मांगी मालिक मेरा एकलोता बेटा है मालिक अभी अभी वो सिफ सोला साल का हुआ है वो भी आप लोगों के साथ शामिल होकर अपने बाप के कातिल को मार दूंगा ऐसी बाते करने लगा है मेरी बात तो वो बिल्कुल भी नहीं सुनता आप यूसे जरा समझाए और उसे मेरे साथ वापस बिश दीजिए अरे वो मर्द है और मर्द लोग हमेशा शेरों के बीच रहते हैं तुझा और उसे कुछ हो गया तो तुम्हारे साथ काम करने वाले अपने बद्धी को खोकर मैं विद्वा बन चुकी हूँ एक ही साहरा बचा है मेरा उसे भी चील लेना चाहते हो कहीं नहीं जाएगा वो अपने बाप के कादेश से बद्ला लेगा कोई बीच में नहीं आएगा अरना गार दूंगा चाहे उसकी भाही क्यों नहों अरे भाई शीवा आपके भाई का है वो अंदर कहीं फोन पर बात कर रहे हैं जब से आया है तब से मैं देख रहा हूं कि वो मुबाईल में सिंग के जैसा चिपका रहता है उसे छोड़ो विजे भाई का है इस घर में हर किसी को मुशे जादा हाथ से बोला जादा पसंग है क्या आपने क्यों वारा क्या यह पूछ सकता हो अब थपड़ नहीं जान से मार डालूंगी ऐसा क्यों विजे भाई ये क्या है उसे तुम से कहा उसे विजे भाई बलाउ कहा तो नहीं फिर भी वह आपके बाई के फ्रेंड है ना तो भाई कहकर अगर कहूंगा तो इजद बढ़ जाएगी ऐसा कोई रूल है क्या आरे नहीं नहीं बैन कोई रूल नहीं है मेरी गल्ती है आप कर क्या रही है दिखाए नहीं दे रहां इस रेंज में हीरो का लूग देते रहोगे तो इस संसार में इसका एक hot news आपको बताऊं क्या क्या है सैर इस घर में सिर्फ मर्द लोग ही नहीं आद उठाते सर यहां औरत लोग भी मर्दों की तरह दरा दर चटा लगाती है इस साली को चारा बना कर आप शेर को खिला दो नहीं नहीं एसी बात नहीं है वह और आपकी साली यूनो कुलों ए लफ नहीं है मेरी साली से बात करकर किस तरह गोवी की फूल के खिल खिला जिसन के सार एक हुआ कि यड़ित परिवारों घुटे से प्यार करते हैं तो कि मेरा कीमा साही तो ए लफ यह न क Whe अनुमान के साथ ये राम है इसलिए मैं इतनी हिम्मत के साथ रह रहा हूं सर नौ टंकी सर ये भूत प्रेट शैतान हमें सिर्फ डराते हैं कुछ करते नहीं है सर गल्ती से कभी रात में घर वालों का चेरस अपने में आ जाता है ना तो मेरी पिस्तरी की हो जाती है मालकिन मालकिन क्या हुआ ने जहर पीकर आत्मात्य करने की कोशिश की उसे अस्पताल ले गए हैं मैंने कहा था बेटी की ज्यादा उमीद मत रखना लेकिन उसने मेरी बात कहा सुनी आखिर वही हुआ जिसका डर था तुम ये सब उठाकर उसके साथ जाओ एक भी चीज खराब नहीं होनी चलिए हम हॉस्पटल चलते हैं मालक अगली बार जब आप किसी को मारने जाओगे ना तो मैं भी आपके साथ चलूंगा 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 यह यहां से नहीं जाएगा इसकी माँ हॉस्पिटल में एडमिट है बाईया मेरे माँ को जुछ हुआ तो नहीं ना वो ठीक तो है ना अपनी माँ से कहना में गुजरे हुए पेता के लिए नहीं बलकि तेरे लिए सांसे ले रहा हूँ तेरी माँ सिंदा लौटाएगी माँ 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 यह तुमने क्या किया माँ मैं तुम्हे छोड़कर कई नहीं जाओंगा माँ मेरा यकीन करो माँ मुझसे गलत ही होगे मुझे माँ कर दो मा भाया भाया आप माँ को समझाओना मैं आपसे पढ़ाई करूंगा और उनके साथ ही रहूंगा आज के बाद ही आपकी हर बात मानेगा इसे कहीं दूर ले जाकर पढ़ाईए और खुशी से रहिए यह पैसे मैं आपको नहीं दे रहा उस घर के मुख्याने दिये यह बाद है क्या क्या आप नहीं मारेंगे तो एक सीरियस मैटर है क्या है बताओ मुझे अपनी बीबी से बात किया दो दिन हो गया सर अट लीस्ट वो कैसी है मैं पूछ लू क्या है होम सिख का मरीज बन गया एक नहीं पूछता हूं दॉल तुमारे घर में सब कैसे हैं यह हमारे साडू साब पूछ रहा है वो नहीं क्या वो तो बिलकुल भैसे हो चुके है सब अच्छे है अच्छा बोलो क्या किया रही थी आपने पूछ लिया क्या हाँ पूछ लिया बाबा ठीक है आप बात कीजिए बात ही कर रहा हूं कीजिए न कीजिए न कीजिए न काओ बिलकुल ने तो यहाँ टेंचन गुट नाइट बात कीजिए वारे जीजाजी न नमस्ते मालिक क्या हुआ फातिमा इतनी रात को यहाँ पत्थर से बनी हवेली में रहने वालों का दिल भी पत्थर का होता है ऐसा मैंने सुचा था आप जैसे रहम दिल इंसान भी रहते हैं यह आज पता चला आपके घर की वज़े से मेरी पती की जान गए मैं इसलिए मैंने आप लोगों को श्राब दिया था मुझे एक्षमा कर दीजी मालिक आप मेरे लिए फरिष्टा है मालिक आप लोग हमेशा खुश रही और आब आत रही है मेरे बच्चे को एक अच्छी जिन्दगी देने के लिए आपने मेरी मदद की मैं भी अपनी जिन्दगी किर्वी रख कर इसे खुब बढ़ाऊंगी एक अच्छा इंसान बनाऊंगी मालिक मेरे बच्चे की जान आपकी है मैं जहां कहें भी रहूं आपकी सेहत के लिए और इस घर की खुशी और सुक्शानती के लिए अवेशा अल्ला से दुआ मांगती रहोगी हम चलती हूं मलिक नफरत को मकसद मान लिया था मालिक लेकिन मा के प्यार के आगे सब बेकार है या आप ही ने सिखाया था ना जनम देने वाली माही नहीं रहेगी तो मैं जी किया करूंग मालिक मेरी आखरी सांस तक मैं अपनी मां के सेवा करना चाहता हूं मालिक आशे बात तीछे चलता हूं मालिक मैं आ सकता हूं बाद में बात करता हूं जी अंकल देखो मैं बच्पन से देखते आ रहा हूं इस घर के बारे में हो इस घर वालों के बारे में हो आज पहली बार किसी ने अच्छा कहा है सुना है कि इसकी वज़ा तुम हो पैसे तुमने देकर मदद की और नाम मेरा लिया वो आपके अपने है सर आप सब पर विश्वास करके जीते आ रहे हैं मैं कौन हूई ये वो नहीं जानती मैं उसे पैसे देता वो सोचती कोई आया था हम पर तरस खा कर पैसे दे गया ये भी हो सकता था कि वो ना लेती ये तो आपका प्यार है जो उसे तया के रूप में मिला है बाइदवे इस गाओं के लोग आपके घर के दर्वाजे तक या फिर आपके घर आते हैं वो क्यों आते हैं सर ये घर बड़ा है इसलिए नहीं लेकिन ये सोच कर आते हैं के इस घर में एक बड़े दिलवाना इनसान है और उपर अपना रौप ज़ाड़ना मेरे हिसाब से बड़पन नहीं है सर लेकिन लोगों को अपने गले से लगा कर उन्हें प्यार देना बड़पन है लोग हमारे लिए जान देने के लिए तैयार है लेकिन उसका फाइदा उठाना सरासर खलत है चोटे मूँ बड़ी बात कह गया माफिचाता हूँ आज वह पूरे जिले में फस्ट आई है अगर वह आपके कॉलेज में पढ़ेगी तो और आगे पढ़ेगी और आपका भी नाम रोशन होगा करेक्ट सर पर एक भी फ्री सीट खाली नहीं है सर उसे एडमिशन चाहिए तो डोनेशन देना होगा लेकिन अगर दिया तो सिर्फ मैं ही पुर्णे कमाऊँगा तुम भी पुर्णे कमा लो उसे सीट दे दो सर अगर हम इसी तरह सीट फिरी बाटते रहे तो हमारा बिजनेस कैसे चलेगा सर विद्या को बिजनेस मना रखा है शराब की दुकान खोलो बहुत कमाऊगे कल से बच्ची कॉलेज में आएगी और उसे देखकर और भी बच्ची आ सकती है दोबारा ये पक्वास इस केवीन में ना हो समझ गये है ठीक है सर मैंने बात कर ली है कल से यहां आजाना शूकरिया माली बाईया मनिशा के लिए मैंने एक रिष्टा देखा है लड़का फांसी के गाउं का है कल उसे देखने आ रहा है अब ये शादी वादी का क्या चकर है दुमाग खराब हो गया सबका अरे शादी का नाम लेते ही सब लड़किया खुशी से उचल पड़ती है और तू है कि ये क्या तरीका है एक बार मुझसे पूछना तक जरूरी नहीं समझा ये बात हमें भी अभी अभी पता चली है देव अबर जीने रिष्टा देखा है कोई भी देखे मुझे सिक्या मुझे उस लड़की की सुरत नहीं देखनी ये फल ले जाकर टेबल पे रग दो अब जय है हम चाचा ने मेरे लिए एक रिष्टा तै किया है पता है पता है पता है फिर भी कुछ ना कुछ करो ना विजे प् मैं समाल मूँ अब डूंट वरी आओ मेरे बड़े भाई कलोड़का आपका साला है रवी कान नायक नाम तो सुनाए होगा एक साथ 6 लोगों को काटने वाले जावा जमार्त मैं ही है मुससा प्रताप कहां जा रहे हो मुससा प्रताप नहीं सार प्रताप की शुब कारी हो रहा है कि इसी ओक्षम जोड़ाब दितरों फिरूर दिनी में का मसर्था में है नवस्ते सब्सक्त् cured आपकर Canvas If अच्छी बात है सर, शादी की बात करने आ है, सिर्फ अपने फ्रेंड्स को ही लाए है, अपके मम्मी पापा नहीं आया है सभी को साथ ले जाने में प्राब्लम होगी, दुश्मन थोड़े ज्यादा है ना क्या बात अभी तक लड़की क्यों नहीं आई, यहाँ जल्दी बुलाओ उसे, एक जगाँ पर में ज्यादा देर रुक नहीं सकता हेलो, किस गाउं के हो? यम्राजपूर सभी एक ही इस थालिक और हैς, कित्मी गाड़ी लाहे हो? छे गाड़ी लाए हैं, दो यहां गड़ीके amore चारा चे है कितने लोग हैं? तीस लोग अ पर इंटायों में कितना खर्च होग तीस हजार जैनास्ता खाने पिने में कितना खर्च होग पचास हजार लेकिन क्यों पचास अजार रुपए क्या बस योई जेनरल लॉलेज के लिए पूछ लिया आगे विटिया लड़की ओक्या है नाम क्या है मनीशा मैं रवी कान नायक हूं जरा कॉफी पिलाओगी इनने कॉफी पीनी है देदो देवर तो काफी तीखे हैं तुमारे अमारी जोड़ी जमेंगी मुझे लड़की पसंद आई पढ़ाएं कहां तक की है एससे तो पास किया है ना फॉरण से MS कर चुकी हूं सिर्फ MS एससे तक पास नहीं किया तुमने लड़की तो मुझे पसंद है करवालों से बात करके खबर करता हूं उस गवार को MS के बीच का फर्क नहीं पड़ता अब उससे मेरी शादी करवाएंगे मैं उससे अपना पदी कैसे मान लू मां वो मेरे लायक ही नहीं है तू पढ़ना चाहती थी तो सब को किसी भी तरह मन अलिया लेकिन तेरी पसंद के लड़कि से ही तेरी शादी करवाने का प्रस्ताव रखने की हिमग मुझ में नहीं है बात समझा करो अरे लड़का कितना CHABAZ है वा वा देखने में कितना अच्छा है इतना अच्छा लग आपको तो खुदी जाकर शादी कर लो इस सुम्र में है तो त drivers सब्सक्ता है लेकिन उसके नाम में जरा प्रॉबलम है रर काण नायक तो ठीक है लेकिन उसके नाम से उसका कोई लेना देना यह नहीं है जरा सोचो UM बड़ी गाड़ी से उत्रा वाइट एंद बाकी सब गाड़ियां भाड़े से लाया होगा, okay, no problem, लेकिन उसके आसपास जो गुंडे थे, एकदम भया लते, उनको देखकर मुझे लगता है कि उसका दो नंबर का कारोबार होगा, उसके बहुत सारे दुश्मन होगे, that is what I feel, वो भी okay, आज वो बैचलर है, उसके फंटर उसे प्रोटेक्ट करेंगे, ये सब कुछ okay, लेकिन कल, शादी के बाद उसके साथ कौन रहेगा, ये रहेगी, करेक्ट, करेक्ट टाइम देखकर दुश्मन उस पर अटैक करेंगा, ऐसा मान लो, तब क्या होगा, सब गोविंदा, वो मर जाये तो कोई बात नहीं, हम सोचे में बिठाकर जैसे आप सेवा करती हैं, उसी तरह मनीशा भी उसे कुर्सी पर बिठाकर सेवा करी, ऐसा नजारा आप देखना चाहती हैं, आप एक साड़ी की चॉइस करने में घंटों लगा देती हैं, कन्फ्यूज रहती हैं कि ये लू या वो नू फिर डिसाइड करती है और ये तो आपकी बेटी की जिन्दगी का सवाल है, अगर ये छोटी मोटी बातों को भूल जाये तो लड़का कमाल है, एक दाम सूपर, सूपर हीरो, अब भाईया, अब हमें और ज्यादा देर नहीं करनी चाहिए, पंडित जी को बोला लीजिए, शुब घड़ी कौन सा ह तुम ही पूछ लो, ठीक है, भाई साब, बोलो बहू, मेरा दिल कह रहा है, ये रिष्टा मनिशा के लिए ठीक नहीं है, बच्ची पड़ी लिखी है ना, ऐसे लड़के के साथ जिन्दगी काटना मुश्किल हो जाएगा, भले ही ज्यादा पढ़ा लिखा लड़का ना हो, कोई सर्विस करने वाला लड़का मिलेगा, तो भी चलेगा, वो तुम्हारी बेटी है पव, अगर तुम्हें पसंद नहीं है, तो कोई भी जबरदस्ती नहीं करेगा, जल्दी क्या है, कोई और अच्छा रिष्टा ढूंदेंगे, यह यहां क्या चल रहा है जी, तुम उसे पहले से जानते हो, किसी को भी पताना मत, क्या के रहे हो, वो और मैं अबरोड से ही फ्रेंड है, अहां, बतलब तुम उसे ठूँदे यहां आयो है ना, इक्साटली, इसा है, इसके लिए तुमने इसके फाई से दोस्ती की, उसके तुम हमारे घर में आये, और हमारे घर से तुम यहां आ गए और इंटर करने का बहाना डूली यह, अच्छी तरह पीस रहे हो, अच्छी तरह पीस रहे हो, I know, I know, सब को तुम अच्छी तरह पीस रहे हो, मैं जानता हूँ, तुम उनी की तरह मुझे भी पीस रहे हो, तुम जब जमीका, रान, टिचि, नचाहेगा बच्चू, सब को अच्छी तरह से नचाहेगा, इन लोगों को कुछ सवच में नियारा, सब के सब पागल है मुझे क्या देख रहा है, स्टेपनी निकाल एक कटिंग लेके है, मैं कर शाम तक तुम्हारे पास पहुंच जाओंगा, ठीक है, क्या लगा रख्था है बच्छी तरह से लोगों है स्टेट है पास खुम्हारा रख्खा माँ पियात है इन लोग outta टां डां रहा है इन लोगों कि अच्छाब को अच्छाब प्योरा कर दो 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 कर फ्म्ह będą में पाजब को दो है. झाल एente के याद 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 तो यहांगा करसे? मैं यहां नहीं आता, तो क्या होता, जरा यह सोचो वो तो ठीक है, नेक्स्ट काउंटर अटेक मेरा ही है न? एक सुपर आइडिया बताओ क्या, अगर आप मानो तो अगर हम अटेक ही ना करें तो कैसा रहेगा बॉस? सोचो, वो इसी डर में रहेंगे के हम उन पर काउंटर अटेक करेंगे इसकी तो अरे वाँ, हमें ऐसा करने की जरूरत ही किया है, उन्हें डर के मरने दो बेकार का सरदर्द क्यों, ये दैशत का मावल फाल्तू का मार का टब वैसे इन आइडियास के मैं पैसे नहीं लेता बॉस जाओ तो ले लो इसका घूमना कभी बंद नहीं होता क्या, ये घूमता ही रत है, ये कभी रुपता ही नहीं जब हम रोकते हैं तब ये रुपता है गाय वैल भी दिन बर काम करके रात को आराम करते होंगे, बिलकुल सही लेकिन आप लोगों को किचन की चार दीवारी में बंद ओकर घूमते ही देखता हूं, ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती तुम्हें तो पता इस घर के मर्द कैसे हैं, उनको खुश रखने के लिए तलना भुनना ही हमारा काम है सुपब घुड, सुनने में बहुत अच्छा लगता है, आप लोगों की लाइफ में चार दीवारी में कैद होना ही लिखा है, सुब उठते ही नाष्टा, नाष्टे में क्या बनाना इसके लिए डिसकॉशन, तब तक लंच टाइम आ जाता है, उसके लिए भी एक पर उसके बाद एक बड़े से डिनर का टाइम आता है, डिनर के लिए डिसकॉशन, मचली बनाए या मुर्गी, एक्जाक्ली, आइनो, हाँ, फिर सूरा जुगने के बाद वही सरकल, वही रूटीन, वही लाइफ बापरे, तुम सब दस साल के बाद अपनी लाइफ का फ्ला नयगे अरद लिए कोरा जाता हूँ, कि आप लोग सिर्फ एक हफदे के लिए इस रसोई घर को ताला लगा दें, ताला लगा कर मलारी होटल से खाना लाकर खने का प्लान है न, आइडिये इतना बुरा नहीं है, कंस् currently मेरा कहने का मतलब है कि एक हफदे कि लिए इस रसोई पर जाने को कहा रहा हूं हॉलीडे यहीं आसपास में लेकिन वो वो क्या है हॉलीडे गए हुए शायद जमाना हो गया है पच्छीस साल पहले मेरे पद्दी के साथ मैं धर्म सर्जा कराई थी आपको बताऊ साब मैंने तीन साल पहले थ्री इडियर्ट्स फिल्म देखी थी बाप रेवा इन लोग की आलत बहुत खराब है इनके लिए शैर का टूर फॉरें के टूर से कम नहीं है बड़ी मा बड़ी मा प्लीज चलिए ना कहीं गूमकर आते हैं मैं खाना बना रही हूं म मुझे परिशान मत कर प्लीज बड़ी मा जाना है तो बड़े पापा और चाचा से पर्मिशन ले ओके 27 साल से एक ही कुर्सी पर बैटकर जिंदगी के कितने अच्छे पलों को मिस किया चलिए मेरे साथ मैं आपको घुमा कर लाता हूं संसार की सैर कर लाता हूं प्रताब जी प्रताब जी आपको बता चला क्या वीजयजी सब को एक हफिते के लिए बाहर घुमाने ले जा रहे है आप भी चलिए ना अब भी चलिए ना कमर कसलो बेटा ये छे फीट का कट आउट तुम सब को बस बस बोलने के बावजूद भी नाजना चाहेगा ये बात यहां किसी को समझ में नहीं आ रही फिर मैं क्यों परिशान हो रहा हूँ चाचा जी चाचा जी सब लोग घर में रह रहे कर एक दम बोर हो गया है चाचा जी सब लोग मिलकर पिक्निक पे चलेंगे प्लीज चाचा जी हां कहतो ना आप हां कहतो के तो सब ही चलेंगे प्लीज चाचा जी यहां से एक कदम भी अगर तुमने बाहर निकाला तो बहुत बुरा होगा जो उन्दर सब लोग जो मनीशा दिदी रुप जाए सुनो मनीशा वीरा आदी शेश और उसके परिवार वाले सुना है श्री शेर्जा जा रहे है ऐसे ही मौके की तलाश थी उन्ही की लगाई आग से मैं उनके हर एक परिवार वाले की चिता जलाओंगा ठीक है प्रस्ता हम भी यहां से निकलते हैं क्या बात है बाईसा आँ से निकल चुके हैं तो फिर हमें निकलते हैं ठीक है चलो शिरी शेला की और जाने वाले आदिशेश के परिवार में से एक भी बचना नहीं चाहिए बचकर निकलनी का सवाली पैदा नहीं होता है भाई अगले दस मिनिट के अंदर अंदर उनके मौत की खबर आपको मिलेगी चाहे बच्चे हो या फिर औरत उनमें से एक भी ना बचने पाए काट दो सबको भरोसर रखिये मालिक आज उनमें से कोई भी बचकर नहीं जा पाएगा हम पूरी तरह तैयार हैं झाहे रखियार हम आज पाएगा हम भी नहीं ऑचने उनमें शोरा लुँ बचले झाहे रखियार हम उनमें वासुना प्सट्री जाग्राइब के यश्राइब के लिडियर प्सट्री जाग्रं पर जाग्राइब दिर चाइब। हुआ छुआ अप्रणाराग था क्यों चुआ ही कि अप्रणार। चुआ ही तुआ ही अप्र में प्रुट लुआ है है क्यों है अजी ग्रणारलादा फ्रीकare हाँ भाई तेरा भाई फोन क्योंने उठा रहा क्या हुआ उसे शायद उन से मिस हो गया बाई लेकिन हम से मिस होने की कोई गुंचाइश नहीं है तो फिर जल्दी करो हुआ उल्दी एड़ किवफंगष रसंजा जो उफ उचंगर चसे जो सोफड़ मा का फुल का किवफंगर पुल का कि अखे अखें लूगने तकते हमों हुणा उखेगान करदा जुछ हाँ अखें लॉपाँ एट लुट प्रॉण झाल फड्रॉब ऴॉड़ कि अर डे फो obed में से Hz कर रौकि अरप ऊराहे बहा है कि अूरो यह वो, आखिए! फ्रोंनों तरह! यह बात्यों प्लू था भॉल भॉल, बात्यों भॉल, भॉल, उल, बोल क्या हुआ आदि शेश का परिवार खतम हुआ कि नहीं वदाना जल्दी एए बोलना मेरी फैमिली सेफ है मुझे मुझे माफ कर दीजे माने के अधिशेश और उसके परिवार के मुपर खाग डालने के लिए पूरे सो लोगों को बेजा था मैने कमीनों और अब आकर तुम लोग बता रहे हो कि कोई नकापोश आकर हमारे लोगों को मौत की नीत सुआ गया कौन था वो जिसने तुम सब को हिला कर रख दिया कमीनों है तू बता तूने कहा था ना कि ऐसा कोई शक्स उस गाउं में नहीं है मुझे वो कही नजर नहीं आया और तूने क्या कहा था आदिशेश का परिवार्शी शेला जा रहा है वीरा मुझे पता है पता है पता है मेरे हर बार से बाप को बचाने के लिए बेटा कहीं से भी आकर पूरी बाजी ही पलड़ देता है इकार है तुम सब पर तुम जैसे नपुन्सकों की फाज बना रखी है मैंने आदिशेशा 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 आदिश भगवान की दया से किसी को कुछ भी नहीं हुआ भगवान की नहीं ये उसकी दया है वो हमें छोड़ कर कहीं नहीं गया वो यहीं कहीं आसपास है भाईया अगर आज वो नहीं आता तो शायद भगवान भी हमें नहीं बचा पाते हैं भाई साब मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी थी बोलो बहू विजे महमान बन कर जब से यहां आया है मनीशा के अंदर बहुत कुछ बदलावाये हैं मनीशा को हम खुश देखना चाहते हैं तो और जरा भी देरी ना करते हुए विजे और मनीशा की शादी करवा देनी चाहिए हाँ जी जब से वो बच्चा इस घर में आया है तब से इस घर में खुशी की लहर फैल गई है हाँ बापा मनीशा के लिए विजे से अच्छा लड़का नहीं मिलेगा तुम कौन हो यह मैं पहले नहीं जानती थी मैंने तुम्हें मेरे घर के हालात बताए तो तुमने यहां आकर सब को सही राह दिखाई यू मेड माइ लाइफ चाहे आई लाव यू तुम्हारे चेरे पर हमेशा मुस्कान देखना चाहता था लेकिन तुम्हारे परिवार वालों के लिए मेरे दिल में ऐसी कोई खाईश नहीं थी मैं कौन हूँ क्या हूँ यह तुम नहीं जानती तुम्हारे घर वाले इतने सालों से भूके भेडिये की तरज जिसका इंतजार कर रहे हैं उसाधी शेश का बेटा हूँ मैं प्यार की सौगात लिए तुम्हारे सामने आजाला की विजय खड़ा है बिलकुल आना तुम्हारे परिवार को मौत के मुँमे धखेलना क्यूं चाहता था इसकी वज़ा पता है अनी वन से रेडि करो कम यह कमिंग मैम वाल सो क्लमसी मैं अभी इसे कर वा देती हूं बुकेल आई विजय ला रहे हैं यह अभी ने तुम्हारा इंतजार करेंगे मेरे आने का इंतजार तो करना ही पड़ेगा न मा गुल्दस्ते हर्जे के मिलते आपकी पसंद हर्जे के थोड़ी मिलती है चलो जल्दी जाकर तयार करो इस परिशानी से मैं सेफ हूं मुझे यहां ऐसा करने वाला कोई नहीं आज तक तुमसे मैंने एक सच छुपा के रखा था तुम्हारे डाड अभी जिन्दा हैं मैं उनसे पहली बार फ्लाइट में मिली उनकी पहली नजर में कुछ अपना पन था फिर प्यार हो गया हमारे प्यार के बारे में तुम्हारे डाड के घरवालों को बताने के लिए हम उनकी गाउँ चले गए उसे भी बरोजो तुम कुछ कहना चाहते थे आप खाना खाए ये बाबुजी हम बाद में बात करते हैं नहीं बस वक्त और इजआ दोनों तभी साथ देती हैं जब हम उसकी इजब करें जो एक बार खो दिया सो खो दिया समझेद इसी बात भी नहीं बाबुजी अलेक इलिकों का लिएजिकों की अलेक निरी बशेन को नेखें कि थे का हो गया मालें! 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 तेरी पच्ची को तो मैं लौटा नहीं सकता लेकिन हाँ उन दरिंदो का सर मैं जरूर कातूंगा हर! आप जो कर रहे हैं मैं नहीं कहता कि वो पूरी तरह से घलत है अगर कोई रास्ता भटक जाता है तो एक जिम्मेदार इंसान सही रास्ता बताता है ना कि घलत रास्ते पर चलने को कहता है अति के मदमस्त होने पर उसे जंजीरों से जगढ़ा जा सकता है लेकिन अगर आदमी हवस का पुचारी बन जाये तो उसे बांद नहीं जा सकता, सिर्फ काटा जा सकता है पर आपको यह हग किस ने दी? प्यार के लिए, शांती के लिए जीनी वाले तुमारे डैड की सोच बहुत उंची थी लेकिन उस गाउं के रिती रिवास कुछ औरी थे लड़ाई जगडे से भरा उवा उखर, उस गाउं से हम दूर चले गए जब हमने वो घर छोड़ा उसके बाद ही, हमारी शादी हुई और तुम, हमारी प्यार की निशानी उस दिन उनका जनम दिन था बेटा, वो सारे माहोल को छोड़कर जिस घर से वो बहुत दूर आ गए थे एक दिन उसी घर से उनको एक फोन आया किसी शुब काम से जब तुम्हारे दादा जी अपने महल वापस लोट रहे थे तब दूसरे गावानों ने उनक पर हमला बोल दिया किसी की की हुई गल्ती की वज़े से दो गावों के बीच वर्षों से खोन खराबा होता आ रहा है छोटी सी चिंगारी ऐसी भड़की कि दोनों गाव बदले की आग में जलकर राख हो गए दोनों गावों के लोगों की दिलों में नफरत की ही ज्वाला भड़कने लगी थी मालिक हमारे हाथ में एक ही आया है बागी सब बचकर निकल गए मालिक उनके परिवार में एक भी बचा रहेगा तो कभी भी सर उठाकर हम पर हमला कर सकता है मालिक अगर हम इसी तरह से एक दूसरे को मारते रहे तो आखिर बचे का कौण इंसानियत के नाम पर जानवर मत बनिये, इंसान ही बने रहे वो आप की तरह नहीं सोचते भाई हमें हमारी सोच सही रखनी है, तब ही कुछ बदलाब हो सकता है हमारी जिन्दगी आप पर निरबार है, आपको कुछ हो गया तो हम अनाथ हो जाएंगे और तुम्हारे घरवालों का क्या, अगर तुम नहीं रहे तो वो भी तो अनाथ हो जाएंगे ज़रा ये बात सोच के देखो आज के बाद इस गाम का कोई भी व्यक्ति, किसी पर भी कोई हमला नहीं करेगा अगर ऐसा किसी ने भी करने का सोचा, तो मैं अपने पिता जी की कसम खाता हूँ इस घर का कोई व्यक्ति जिन्दा नहीं बचेगा आप जा सकते अब चलना चाहिए पर कहाँ? हमारे घर क्या ये हमारा घर नहीं है? ऐसे नाजुक वक्त पर हम लोगों का जाना ठीक नहीं होगा अगर गाम छोड़ कर गए, तो ये लोग फिर हिंसा पर उतारू हो जाएंगे हमारे इस गाम से बाहर जाते ही, ये लोग इसे कुरक्षेतर का मैदान बना देंगे इसलिए हमें यहीं रुकना चाहिए ताकि हम उनके दिलों से नफरत मिटा सके हम उन्हें फिर से इनसान बना सके आपके हाथ में तलवार देकर आपको हैवान ना बना दे इस बात का मुझे डर है क्या तुम्हें मुझे पर विश्वास नहीं है आपके आसपास रहने वालों पर मुझे विश्वास नहीं है मैं ये गाउं और इन गाउं वालों के इस वक्त छोड़ कर नहीं जा सकता है ये गाउं और गाउं वाले चाहिए या मैं और हमारा बच्चा चाहिए सोच कर बता ये गाउं भाबे इस गाउं से जा रही है बच्चा इन्हें लोटा दीजिए हुआ हाऊ हाऊ rhymes हुआ हाऊ कि अंग पॉह थां, कि अपंगे वह थ। कि अंगे जन राह, कि अरुड़ हो। झाल उन गाहँ वालों की खातिर तुम्हारी डाड ने हमें अपने आप से दूर किया यह बात को अगर भूल जाए तो उनकी जिसा कोई नहीं मैं उन्हें एक बार एक बार देखना चाहता हूं येए मजीद गया इतने मेहनत से तुझे हर बार सजाती हूं फिर भी तुझे कोई पसंद नहीं करता सिंधू मुझे शक है तेरी किसमत में शादी लिखी भी है या नहीं आंटी क्या है जरूर होगी कब होगी जितना मैंने तेरा मेकप किया है उतना मैं अपने आपको करती अब तक तो मुझे मिस इंडिया का आवार्ड मिल जाता अब भी कोशिश कर लो क्या फर्ग पड़ता है अरे सुन मुझे अवार्ड या ताज अपने सर पर नहीं सजाना है तेरे बच्चों को अपनी गोद में खिलाने की तमना है बच्पन से आपकी मर्जी के स्कूल में गई आपकी मर्जी के कपड़े पहने जो आपने बुला वो किया लेकिन मैं शादी उसी से करूंगी जो इनपहसर लड़का पता नहीं में चलू निकलो यहा से मिलेगा जो लड़का मुझ से सादी करेगा वह पागलों की तरड पीयार करेगा मैं भी पागल से कम तोड़ी हूं दिखा रोग जा क्या मैं प्यार में पागल नहीं हो सकता यह पागलों की हद तक प्यार करने वाला चाहिए ऐसा उसने गहां सचका पागल नहीं यह वाला वालेंट किड है साइलेंटली कॉंप्रमाइज कर लो यू शाड़ तेरे पेट में पाग लगी है न यह ले बात क्या है ए चोटे तु सच बोल मैं फिल्म स्टार जैसा नहीं देखता फिल्म स्टार तु भेले ही ना दिखे लेकिन जोकर जरूर दिखता है आज कल फिल्मों में जोकर की वैल्यू हीरो से ज्यादा है ज्यादा फुदक मत प्यारे जो लड़क से शादी करेंगे या इंजिनियर से शादी करेंगे मैं नहीं जानती बस एक रिक्वेस्ट है आज जो भी तेरे लिए रिष्टा आया है उसके बारे में एक बार जरूर सोचना मैं तुम्हारी दर्द को समझ रही हूँ ये रिष्टा पक्का हो जाए इसके लिए मैं प्रा याद है ना अच्छे से याद है हम दुनों प्यार करते हैं हम दुनों के बीच में मत आओ यही करतो अब तक हम चार रिष्टे तोड़ चुके है ठीक है चलो अब जाओ चलो जाओ जल्दी करो यही है बहुत प्यारी है ना हम दोनों बहुत प्यार करते हैं भगवान के लिए आप हमारे रिष्टे के बीच में आकर हमारे प्यार की चिता मच लाइए आप अपनी गाड़ी को यहां से घुमा कर फोल इस पील्ड में चले जाओगे तो हम आपको अपना भगवान समझ कर दन्यवाद देंगे जाओगे ना हालो वो कॉन है बाई सब आदिशेच जी के घर जा रहे है वेल जिस लड़की को आप देखना है वो यह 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 बात यह है कि यह दूसरे से बहुत प्यार करते हैं इसलिए आप वापस लोट जाएंगे तो इनका प्यार सक्सेस हो जाएग क्या बात है सब खाली करवा करके गोदाब में ले जाओ यहां कुछ बचाया तो उसे भी ले करके जाओ समझ में आया कौन हो तुम आदिशेच जी का बेटा हूँ मालिक मालिक छोटे छोटे मालिक आ गए पिताजी है तुमालिक चाची हालो हमारा चाहे तुझे इतने सानों बाद हमारी याद आई मा कहा है बिजी थी इसलिए वह नहीं आ पाई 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 यह कार यहां कैसे आई यह तो उसी की कार है ना क्या बात है सब लोग एकी जेकर पर जमा होकर बात कर रहे हैं सब को पता चल गया क्या अब तो का जा रहा है अब में कई जा रहू यह तुम्हें कैसे पता चला चुप-चुप खड़े रहे हमने जो भी किया साथ मिलकर किया मिलकर किया जो किया तुम ने किया मुझे तो बेकार इसमें पसा दिया और यह अला खर खड़ा कर दिया अन्धर जा नमस्ते नमस्ते नाइस गैदरिंग शांति निवास very good तू आके जा अरे ऐसी क्या देख रही है ये बेटी ये जै है तुम्हारे बच्पन का दोस्त अंदर चल बेटा क्या हो आजय है तुम्हें नहीं नहीं आ रही है क्या नहीं वह बस ऐसे ही तुम्हारी मा कैसी है शीस फाइन सार बस एक यह बुरी आदत है डेली एक पैक तो चाहिए होता है 20 साल से बस यही मेरी कंपनी है तुम लोगे नो नो सर थैंक्स तुम पीते नहीं हो या फिर मेरे सामने नहीं पी रहे नहीं ऐसा कुछ नहीं मैं पीता ही नहीं थैंक्यू ठीक है वैसे करते क्या हो अमना किटेक्ट सब्सक्राइब ओ गुड़ सर रात पर होता हुई मैं सोना चाहता हूँ गुड़नाइट सा वैसे जी तुम यहीं सो जाओ ना पता नहीं उपर एजस हो पाऊँ और नहीं नहीं सर नो प्राव्लम थैंक्स मैने जैसा कह वैसा प्यक करवाया ना हाँ बिल्कुल वैसा ही क्या कर रहे हो गटा भाईया तुमसे कुछ पूछ रहे हैं उन्होंनी उनकी काफी पी या नहीं यह देख रही थी घर वाले कभी भी काफी मांगे तुम लाकर नहीं देती हो और उसकी काफी की तुम्हें एतनी चिंता हो रही है यह गिफ्ट किसके लिए जैके लिए बहार से मंगाया है इन्हे मेरी हाथ बहुत लागा उसके गिफ्ट को तो मेरी चूती भी ना चूए यह किस लिए रिवास है ओक्य थैंक यू मेरी लाला घर में कोई फंक्शन है क्या एपी बार्थ डेए टोटली वास्टी थैंक यू सोश्रा थैंक आज तुम्हारा जनम दिन है ना इसी सालों से गामवाली एक तिवहार की तरह मनाते आए हैं एक किसान से अगर उसकी मेहनत से उगाई फसल प्यार से मांगोगे तो वो दान कर सकता है लेकिन गाउं की एक सो पचास एकड़ उपजाओ जमीन अगर आप लोग अपने स्वार्थ के लिए मांगोगे तो वो खलत है तुना है तुमारे गाउं में अच्छी कीमत में मिलती है वो कीमत हम चुका देंगे पहले सौदा तो डन करो तुम किस से बात कर रहे कुछ पता है तुमें पता है ना हमें किसने भेजाए वीर भाई ने वो जो कहते हैं वो करो तभी शायद उनके मन में तुम्हारे लिए जो दुश्मनी है ना वो थोड़ी कम होगी ऐसा सौदा करके अगर दुश्मनी कम हो तो मुझे ये नहीं चाहिए क्योंकि मुझे कोई हक नहीं कि अपने किसानों की जिंदगी का सौदा करूं उनकी जिंदगी की जो भी कीमत हम दे देंगे अगर एक इंसान का हाथ काट दो फिर उसके सामने कुछ खाने को रख दो तो क्या फाइदा मेहनत एक किसान को मांग के खाने पे मजबूर मत्ता है लेकिन वो यह बहुत दूर से आये हैं कुछ चलपान का इंतजाम करो अब तक हाथ और मुपर ताला लगा कर चुप बैठा ही थे ना वैसे ही बैठर हो यह रॉब कहां से लेकर आयो यह बात अगर भाई को पता चल गई ना तो जो लोग तुम्हें आज भगवान मानते हैं उनी के आप लोग बात करने आये थे ना बात खत्म हो चुकी है अब जाएए झालіч झाल humility तुम्हें आपना बात करने चाहर ह давा ही पे टू 집 झाल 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 उस घर पर और उस घर के बड़े लोगों पर विश्वास करके पूरा गाओं हिम्मत से जी रहा है चार छे मुश्टंडो को लाकर ऐसे इनसान को धंकाने कि तेरी हिम्मत कैसे हुई क्रिक्षज़क आटी बाच झाल 6 कि विवक्रारो भी बाचं épisode यह उनकी शराफ़त है के तुम लोग इस काओं की सरहत पार करके उनकी चौखट पर आकर जिन्दा जा रहे हो 27 साल तक एक इनसाफ था लेकिन आज इनसाफ बदल गया है जाकर उससे काओ कि उनका बेटा आगया है बेटा आगया है जाकर बोलो के करी जाइच मत्तसब्रा तक हिए महारु परके या जया है था लुक सिर्थाने आख मार्यगे 67 साल तक हम अपने भाई के सिधान तो के खातिरशिर जुकाते आ रहे हमें इंतजार था कि हमारे दुश्मनों को सबक सिखाने के लिए जाबाजशेर कब आएगा हमारा हे खून छे फिटकल जाबाजशेर बनकर आएगा यह हमें पता नहीं था यह बात किसी भी सूरत में भाई को पता नहीं चल ले जाए और मेरी जान ले लेंगे डर कर बिल में चुपकर बैठने वालों में से नहीं है वो आदिशेश अगर हमने लफ़ने को आगे बढ़ाया तो वो मरने को भी तैयार है और मारने को भी काफी तैंक यू क्यों जै तुम बच्पन से ही शेहर में पले बढ़े हो ना एक तुम फॉर्ण स्टाइल में हमारा गाउं कैसा लगा बहुत ही अच्छा है ना शेहर से ज्यादा अच्छा है आँटी तो मेरा पीछा ही नहीं छोड रही हैं किस लिए शादी के लिए उनकी शादी को तो 29 साल हो गए वो अंदू हो तुम अच्छा एक बात बताओ तुम्हारी कोई गर्फ्रेंड है या नहीं हाँ एक थी थी मतलब उसकी शादी हो गई अच्छी बात है मेरा रास्ता साफ हो गया सारी क्या हुआ मैं यहार मजा कर रही थी अच्छा तुमसे शादी करने वाली कैसी होनी चाहिए ? ऐसा कुछ सोच रखा है क्या तुमने ? क्या कि मैं तुढ़ा लंबा हो ना ? तो वो भी थोड़ी से लंबी होनी चाहिए थीim हा मॉडन? कैसी मॉडन? वाट लगानी है? देखो, जब तुम अफिस से घर आओगे, तो पब या पाठी का बहना बना कर चली जाएगी. उसकी बाद पच्टा होगे ना? धुमाग में भूसा पराया क्या? उसकी जगे किसी गाओं की लड़की से शादी करोगे तो तुम्हारा और बच्चों का बिना घर से बाहर के ख्याल रखेगी. सोच के देखो, आगे बोलो. कोई अनाथ लड़की मिल जाए तो बहुत बेटर है, क्योंकि वो मेरे माबाप की अच्छे से सेवा करी. अरे, जिसने कभी माबाप का प्यार नहीं देखा, वो तुम्हें प्यार क्या देगी. तुम खांदानी लड़की से शादी करोगे, तो वो रिष्टों की कीमत चानेगी. बड़े बुजर्गों का ख्याल रखेगी. एक बाद चांस देकर ऐसी लड़की को अपने दिल में बसा कर देखो. आगे बोलो. एक मेरेट. ये किस लिए? पेट में चुहे कूद मैंने उसे उस नजर से कभी नहीं देखा. वो मेरे ये भाई समान है. ये लोगों की वज़ा से आदिशेश किसी को कुछ नहीं समझता. सूपह होने से पहले सब राख हो जाएगा. फिर देखते हैं वो क्या करता है. हमारे दो घरों की दुश्मनी, दो गाउं के बीच बिलकुल न पहले. इसलिए 27 साल से काफी चीज़ें देखकर अंदेखी कर रहा हूं. ये हम पर नफरत की आग उगलते रहें. लेकिन आज तक हमने सिर्फ सहने के लावा इन पर कभी हमला नहीं किया. गल रात को अगर हम सही वक्त पर नहीं पहुंचते तो पूरा गाउं शम्शाल में बदल जाता. भसल कट गई ना, तुम्हारे लोगों नहीं नशे में आग लगाई होगी. एस्पी साहब, छोटे बड़ों की परवा किये बिना सुनी-सुनाई बात का भरोसा करके हमें यहां तक नहीं बुलाना चाहिए था. अगली बार ध्यान रखेगा. चलता हो, एस्पी साहब. सुरेश तो शाम तक शान्त हो जाता है. लेकिन इनकी नफरत कब शान्त होगी? मैं नहीं जानता. चलता हो. उस गाउं के गर्म खून वाले सोचता हमसे दो-दो हाथ करेंगे. लेकिन यह तो पुलिस के पास रोते हुए चले गए. इस बार तो सिर्फ घर ही जला है. क्या पता अगली बार घर वाले में जल जाएं? अगर हम ऐसे ही चुप रहे हैं. तुम लोग हमारे गाउं में घुसने से पहले पूरी प्लानिंग करते हो. लेकिन मैंने सीधे तेरे गाउं में घुसका तेरी कर्तन को तब हुच रहे हैं. दुबारा कभी मेरे काम आनों पर हमला करने की कोशिश की, तो खाक मैं मिला तूँगा. लेकिन में घुसका तूँगी जब सोजाओ. जये, पापा, गाउं की हालत कुछ ठीक नहीं है. ऐसे में तुम्हारा यहारे नाम सही नहीं होगा. तुम कौन हो इस बात का, अगर उन गाउंवालों को पता ना चले, तो ही बेतर है. ठीक है, पापा. गाउं की तरफ नजर उठाई, तो सिर्फ हमारी गर्दा नहीं जाएगी. पूरी तरह से हम सब बर्बाद हो जाएंगे. कहां रहता है वो? वो अपनी मां के साथ रहता है. आज कल सुनाए, गाउं में घुमने आया है. हमारे इतने सालों की मेहनत जाया नहीं जानी चाहिए. इससे पहले कि उसका उबलता खुन उसके गाउं के सोई लोगों को जगाए, खतम कर दो उसे. ए चोटे, बचपन से मैंने उसे अपना माना था. लेकिन आज, वो किसी और के पास जा रही है? और कहां जा रही है? काम पर जा रही है वो. वो इतनी पड़ी लिखी है ना, कि उससे कलेक्टर की नौकरी मिल जाएए. अचा ये बताओ, जैम और मुझ में क्या फरक है? मुझ पर थूका. गल्ती से, बैट जाएए, तुम दोनों के फरक की बात करते हैं. उसकी हाइट. गूट पहनूँगा, तो मैं भी उसके बराबर लगूँगा. अरे तु खड़ाय रहेगा और वो बैठा रहेगा, फिर भी मैंच नहीं होगा. तेरा और उसका लेवल कहा है बता के बैजज़त ही नहीं करना चाहता. नौकरी. बैटो, बैटो, सब उड़कर भाग रहे हैं. पड़े देंके कोई काम मिलता है, क्या? बिल्कुल. तो फिर ये टॉपिक भी जाना दो, आगे बड़ो. नेक्स क्या बोलो? सब कुछ तु जाने दे रहा है, तो आब बात क करनी है. तुम्हें अचानक क्या जरूरी बात करनी है? जल्दी बोलो. मुझे शर्म आ रही है. बताना है या नहीं? मैं तुमसे. क्या है? मुझे बहुत शर्म आ रही है. कैसे बता हूँ? कहां से शुरू करूँ? ये मुझे पिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है. मुझे प् मैंने मेरा दिल मेरी धड़का ने सब कुछ तुमारे नाम कर दिया है कह दू कह दू क्या आइ लव यू अधिर से बॉल आइ लव यू चाचा इसे क्या हुआ अरे कुछने कभी कबार इसे हावाई दौरे पढ़ते रहते हैं अरे लेट हो रहा है चल अंदर बैठ आइए जादा उचल कुद मत करना काम में हाथ बटाना ठीक है बाइ आप अभी विजय की बड़ी दीदी जैसी लग रही हो जड़ा देखकर आओ तयार हुआ है कि नहीं में खाना लगाती हूँ अ बेटी जी गाव के हालात अभी पहले जैसी है क्या बिल्कुल बदल चुके हैं आपके पती के होते हुए सब कुछ शान्त है मैं जाकर फ्रेश सब्सक्राइब हो Sudha, उनों आभी जोइन किया है जरा हीने help कर ना थांक्स, क्यूम- यरे- मेरे कैवन है intelligence है चलो, फुवरे त्राइं मेरे कैवन है बद में आए- मैरे कैवन हैँ चालो, सूब बदल राइन अ स्सट्म आश नो, इनसे त्राइब केवाए इन नहीं है इन्हा प्रजेक्ट है ना क्या बाते हो रही थी सर उसकी नई नई ज्वाइनिंग है ना तो मैंने सोचा उसे थोड़ा काम समझा दूं वो काम करने के लिए यह किसने का वो जस्ट टाइम पास करने के लिए यह तुम अपने ही काम पर फोकस करोगे तो बेटर रहेगा सर वो तो अपनी सारी फाल्स लेकर मेरे सामने ही आजाओ मेरी कैबिन में ओके ओके सर अब जो शूर सुर्ण किशौर आपको किससे मिलना है वो हमारे गाउं से एक लड़का यहां पर आया हुआ हम उनसे मिलने आये हैं फिलाल वो घर पर नहीं है उनको आने में थोड़ा टाइम लगेगा आप अंदर बैठी मेरे साथ और भी लोग हैं हम उनको बलाकर लाते हैं हाँ ठीक है जाता अगर उसे धूल चटाने की हिम्मत रखता है तो ही अकेला जाना शिवा क्योंकि अगर वो बच गया ना तो समझ ले तो उसके तरफदारी करना बंद करेगा यह पकड़ो भाया आपके गावां से कुछ लोग आपसे मिलने आए थे उन्हें अंदर बैठने के लिए कहा तो आपने बाकी लोगों से मिलने चले गए यह तीस लोग यहां से गय थे और सिर्फ तीन लोग लोट कर आए हैं वो इंसान ही है ना वो इंसान नहीं शेर है वो शेर का सर मैं काटूंगा वो कहा है यहीं उसे तफन करूंगा लोगता यह सब मरने वाले मैं तो यहां से निकल देता हूं हलो आंटी आप घरवाले मेरे लिए रिष्टा ढून रहे हैं ओ लेकिन मैं विजय को पसंद करती हूं घरवालों को कैसे बताऊं कुछ समझ नहीं आ रहा है विजय के अलावा मैं किसी और से प्यार नहीं कर पाऊंगी अब आप ही कुछ कीजिए नमस्ते फिर से वो लंप हुआ गया उन लोगों को तुम बहुत पसनाई बीटी अमेरिका से रिष्टा है बेटा उसने तुम्हें बहुत पसंद किया है आज तुम्हारे पिताजी कितने खुश होंगी हमेशा खुश रहो बेटा रिष्टा अमेरिका का हो या बड़े घर का ये वहाँ खुश नहीं रहेगी अंकल इसे ऐसा लड़का चाहिए जो इससे प्यार करें अपनी आखों से दूर भीजने से बेटर है नस्दीक का रिष्टा देखो अंकल कोई ऐसा काबिल लड़का देखो जो इसे भी पसंदा है जिस पर इसे प्यार आए आपके जिगरी दोस्त की बेटी की जिंदेगी का सवाल है ये बहुत प्यारी लड़की है इसको समझ कर अगर कोई सही प्यार करने वाला मिले तो ये खुश रहेगी बचपर में इसके माबाप गुजर गए उसके बाद हमने इसे बिल्कुल हमारी बेटी की तरफ पाला हर माबाप की तरह हमारी भी यही इच्छा है कि ये खुश रहे एक मौका देखर देखो अपने दिल में चगा दो नमस्ते मालकिन नमस्ते मालकिन कैसी हो दीदी मैं बिल्कुल ठीक हूँ तुम लोग सब कैसे हो बात है तो होती रहेंगी आप पहले आंदर तो चलिए तुम कैसे हो आदी ये जानती थी कि तुम कभी नहीं बदलोगे तुम्हारे दिल को कोई नहीं बदल सकता ये उमीद लेकर मैं तुम से दूर चली गई कोई भी पत्नी अपने पती पर ऐसा जुम नहीं करेगी लिकिन मैंने वो गुना किया है माना कि मैं तुम से दूर रही फिर भी हमारे बच्चे को तुम हर जैसा बनाया प्यार का मिसाल बनाया जब तक जिन्दगी है तब तक तुम्हें और इस गाओ को छोड़कर वो कभी नहीं जाएगा मुझे माफ कर दो आदी तुम हर याखे क्या देखने के लिए तरस रही है मैं जानता हूँ तुम्हारा यहाल करने वाले का खूल लाकर मैं तुम्हारे पैर धोंगा क्या हूँ अजी अरे अरे सुनिये तो खाना दूका कर जाएए अरे आईए इसके साब शादी के तयारी में आपने कोई कमी नहीं लखी मेरा एक ही तो बेटा है उसी सिलसिले में मैं आपसे कुछ बात करने आया हूँ इतने साल से आपके शान्त सुबाँ के वज़े से इस गाउं में कोई खून घराबा नहीं हुआ है लेकिन अब वो फिर से शुरू हो गया है और उसकी वज़ा है आपका बेटा जय है आगे क्या होगा पता नहीं लेकिन जंगल में लगे हुई आगको बुजाने की जिम्मेदारी अब आपकी है से तो मैं चलता हूँ सबी लोगी की जगह जमा है चाचो मैं किसी को नहीं छोड़ूगा सब को एक साथ मौत की नहीं सुला दूगा जब तक वो जिन्दा है किसी का बाल भी बांका नहीं होने देगा पहला बार उसकी गर्दन पर होना चाहिए कर दो हुआ लगाओष्टिस रब शबंदर दो औरेप जी बाra स्टरावी में प्रुश्य। झाल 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 ंद debugging झाल झाल प्रॉह झाल कर दो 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 कहां जारे जो कोई भी मेरी मां की मौत का सिम्मेदार है वो सिंता नहीं पचेगा कुछ घंटों के लिए अपने उसूल आदर्श को एक तरफ रखती जिए 27 सालों से जो युद्ध खत नहीं हुआ उसे मैं आज खतम करके ही रहूंगा हमें बस कुछ खंटों की महलती चाहिए भाई आप अंदर जाहिए जैसे छोटे मालिक कह रहे आप वैसा ही कीजिए हमारी मालखी की चिता बुछने से पहले हम उस गाम को शम्शार मना देंगे मैंने क्या पाप किया था जो तुम जैसी आउलाद पैदा हुई मैंने इस गाम के सुकून और शांती के लिए पिछले 17 सालों तक एक बार भी अपनी बीवी का चेहरा नहीं देखा किसलिए इन जानवरों को इनसान बनाने के लिए लेकिन इन पर आज तेरा साया पढ़ते ही ये फिर से जानवर बन गई है तुझे तो बड़ी मौपत से पाला था प्यार के मूरत बना के पाला ये बात तेरी मा ने मुझसे कही लेकिन तुने तेरी माँ को खलत साबित कर दिया वो जिस डर की वज़ाई से इगाउं छोड़ कर गई थी आज वो डर साच हो गया तुने उसे इस दुनिया से इउठवा दिया अगर मुझे पता होता कि इगाउं तेरी वज़ाई से बिगड़ जाएगा तो मैं तुझे दूसरे दिन यहाँ से वापस बिशवा देता अगर पता होता कि तूसकी मौत की वज़ाई बनेगा तो मैं तुझे पैदा ही नहीं होने देता उसके बदले मैं खुद तेरी जान ले लेता जातू हमें और इस गाउं को छोड़कर चला जा यहां तेरी ले कोई जगह नहीं कल अगर मैं मर भी जाऊं मेरी चीता को आग देने मता ना उस दिर मेरे बाबा की बातों से मैं हर्ट हुआं लेकिन उनकी बातें सच थी मैं उस गाउं में नहीं जाता तो प्रॉब्लम होती ही नहीं अब कभी भी उस गाउं में नहीं जाना इसलिए फॉरें लोटने का फैसला किया है मैंने मेरी शुरू की हुई प्रॉब्लम मुझे ही खतम करनी है तभी तुम मुझे मिली मनिशा एक अच्छी दोस्त बनकर तुम्हारे जर्ये तुम्हारे भाई से मिला मनिशा मैं मानता हूँ इसमें मेरा ही स्वार्थ है, मतलब है लेकिन मकसद भी है आज हमारा घर कितना बदल गया है सब कितने खुश हैं और इसकी वज़ा तुम हो तुमने बहुत किया जाए अब तुम यहां से लोट जाओ मैं अपने प्यार के खादर तुम्हारी जान को दाव पर नहीं लगा सकती तुम इस गाओं में रहोगे तो पता नहीं क्या होगा मुझे इस बात से बहुत डर लग रहे जाए इतिहास रश्टे वक बहुत सी बाद हाय आती है मनिशा लेकिन पीट दिखा कर भागना नहीं चाहिए मालिक चंदों ने पैसे लटा दिये और उसका ब्यास जो बनता है इसमें विजय तुमसे कुछ बात करनी है आजकल सारे घर वाले बहुत ज़्यादा खुश है और मैं भी खुश हूँ पूरे परिवार वाले तुमें इस घर का दामाद बनाना चाहते है हमारे घर की बेटी हमारी तरह कठोर दिल की नहीं है बहुत नाजुक है अगर तुमें कोई अतराज ना हो तुँ अपने ममी पापा को बुला लो शादी की बात करनी है तेरा मकसद तो अब पूरा होने ही वाला है उसे भी तुझ जैसा ही कोई चाहिए था जिसमें मुकाबला करने की बिलकुल बेहिम्मत ना हो घर वालों को तु पसंद कैसे आ गया इस बात को आप ज़रा साइड में रखिए आप मर्द और मर्दानगी की बात ना करें आपकी नजरों में मर्द कौन है लड़कियों की तरह हसने वाला जिसके जिसमें घर्म खो नहो वो मर्द नहीं होता जिसकी बाजुओं में दुश्मन को ठेर करने की ताकत हो वो होता है असली मर्द जो शेर की तरह बिना हथियार के अपने एक ही वार से दुश्मनों को धूल चटा दे वो कहलाता है वो कहलाता है असली मर्द एक दूसरे को मारना काटना यही मर्दान की है यह सब राजा माराजाओं के जमाने में होता था उन सब की समाधियां बन चुकी है यह सब क्या लगा रखा दम जिगर प्यार से दुश्मन का दिल जीतना यही मर्दान की है उसके लिए यहाँ तम चाहिए ट्राइ करना चाहिए भाई, इसके मर्दान की सिर्फ इसकी बातों में है लडाई की बात करो तो यह लड़कियों की तरह बहाने बनाता है प्लातों के भूदबातों से नहीं मानते हैं इसकी बोल बच्चन वाली सारी मर्दान की हवा बना कर हवा में उड़ा दे भाई कि अज़ा है कि अज़ा देजिते हैं मैं र supports ले लेेmannंग को लिंग है मैं र ok कर दो कर दो तुमने जो कहा हो मैंने किया अब जो मैंने कहा वो करो तेरी पिटाई से मेरा हर एक आदमी हॉस्पिटल की खटिया पकड़ चुका है डॉक्टर कहता है कि अब वो जिन्दगी भर के लिए पाही जो चुके है वाह मुझे तेरी ही तलाश थी वाह तेरे अंदर मुझ जैसे ही हिम्मत है मनिशा के लिए तु बिल्कुल सही है अब तु मेरा सपना पूरा करेगा और मेरे दुश्वन के बेटे को मारेगा जिससे मैंने पहली और आखरी बार मात खाई है उसे दफन करने का छोटा सा काम कर दे मैं जिन्दगी भर तेरे कदमों में पड़ा रहूँगा यह वादा है मेरा तुम नहीं बदलोगे कभी नहीं बदलोगे तुम बदल ही नहीं सकते उस घर के लोगों पर हाथ उठाने के बदले तुम्हारी नींद हराम करने वाला वो मर्द मर गया है उस घर के लोगों पर हमला करने के वज़ा से तुम्हारी गर्दन को अपने हाथों में दबोचने वाला शेर इस वक्त शांत बैठा है सब कुछ खोने के बाद एक प्यार की मूर्ती बनकर तुम्हारे सामने खड़ा है अधिशेश का बेटा है यह इसे तुम अपना दामाद बनाना चाहते हो ना जानते हो यह कौन है इस घर को शंशान बनाने के लिए आया हुआ आधिशेश का बेटा है यह सुनो, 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 मेरे सीने पर काल लगा कर सुनो तेरी जान लेने के लिए मेरा ये दिल किस तरह नफरत से तड़प रहा है सुनो, तुने मेरे घर वालों को धोखा दिया महबबत का जहर पिला कर उनका दिल जीता है तुने आज तेरी हड़ी पसली तोड़ कर रहूंगा मैं छोड़ंदा नहीं संस थार पurning पीर गोप पृटे मैं संस पन्हाल दिल फिला मैं मैं श्याओ, बालों वुछे प्लाग वुछे प्लासओ मैं परलोंभ और प्लाव, परलोंग लिल एंवे क् शुस्वेब개 नहीं तेरे गरवले तेरे बाप में तेरी जान बसी है नुक्त के लिए तेरा खुर हमेशा खॉलता रहता है जिस तरह तेरे आनकों के सामने तेरी मा को काटा था उसी जिरा तेरे बाप को भी मरूंगा शादी के माहल में खुस कर मेरी मा को मारने के बाद भी तू जिन्दा बचा है इससे तू अपनी मरदांगी समझता है और आज कह रहा है कि मेरे बाप को भी माड़ा लेगा उस देवता तक पहुचने से पहले उस मंदिर के दर्वाजे पर खड़े हुए इस रखवाले को तुझे बार करना होगा इम्मत है तो बार करके दिखा और तो और बच्चों पर हाथ उठाने को तुम मरदान की समझता है तो तुझ जैसे मरदों को चिता पर लिटाने के लिए आज मैंने विष्णू का उतार दिया है हुआ है अगर मैं तलवार के साथ तेरे घर में घुजगे तो तेरे साथ तेरे सारे कुल का नाम और निशान मिटा दूगा गा हासिल होता तुझे इस सब से क्या हासिल होता है मारते मारते यहां सिर्फ हत्यार रह जाएंगे, को यीन भचेगा इस गाऊ में, को यीन भचेगा कोई किसी की चिता जलने वाला नहीं होगा शुकर मना कि तुझे तेरे बाल बच्चों का तेरे परिवार वालों का खांदान का प्यार मिल रहा है और क्या चाहिए तुझे और क्या चाहिए बहुर्ट मैं आज भी तुझ पर हाथ नहीं उठाना चाहता था तेरा गुरूर और तेरी दुश्मन ही तेरे लिए सब कुछ है तो उठा इसे उठा मैं खामोश हूँ इसका मतलब मुझे बुजदिल मत समझना ऐसा नहीं कि मैं हाथ नहीं उठा सकता पर मैं हाथ उठाना नहीं चाहता अगर दुश्मनी को खत्म करना है तो किसी एक को खामोश रहकर दूसरे को अपनी खलती सुधारने का मौका देना चाहिए तु मरदानगी के बारे में बात कर रहा था ना मैं तेरी ही जमीन पर तेरे ही लोगों के पीच बिलकुल नहत्ता खड़ा हूँ देखा ये है मरदानगी अगर तुझे पता चलता कि ये मेरा बेटा है तो तु उसे मार डालता ये जानते हुए भी मेरा बेटा तुम लोगों के बीच ही रहा ये है मरदानगी तलवार उठा कर किसी को डराने की बजाए प्यार से किसी एक का दिल जीत कर देख उसमें है मरदानगी तुने इसकी मा को माना फिर भी ये तुम्हारे पीच रहा अगर ये चाहता तो तुम सब का खात्मा एक चुटकी में हो जाता लेकिन इसने ऐसा नहीं किया अपने अंदर के खुसे को अपनी मा की चिता में जला कर ये तुम्हारे अंदर प्यार जगाने आया था ये मेरा बेटा है मैंने उसे खुच से दूर रखा अपने प्यार से दूर रखा और ये बिना एक लफस कही चला गया दोनों गाओं को मिलाने वाला दोनों गाओं के बीच खुश्या लाने की कोशिश करने वाला आप में बदलाव लाने वाला कोई और नहीं मेरा बेटा है तेरा सर उड़ाने के लिए मेरे छोटे भाई ने तुछ पर हमला किया था तो तुझे किसने बचाया था मेरे बेटे ने समबल के, समबल के वो हमारा गुरू है तल्वार के साय में रेंक कर भी वो हमें प्यार का पाठ पुड़ाता रहा वो बच्चा सच्चा दिल वाला है ऐसे दिल वाले को सिंदर है न चाहिए उस दिल में खुदा है, जिस दिल में प्यार है उसे एक अला लागादा सब को जीने दो यही सही है हमारे घर वालों को देखकर हर कोई अपना रास्ता बदल लेता था कोई भी इज़त से हाथ जोड़कर सलाम नहीं करता था अज सारे गाउं के लोग हमें चाहने लगे हैं हमारे इज़त करने लगे हैं तो उसकी वज़े यह लड़का है यह इतने दिनों तक बिना चोट पहुँचाए हमारे साथ रहा इसका मतलब यह हमारे खून का प्यासा नहीं इसे चाहिए तो बस प्यार चोटे तलवार फिख दे लाल रंग से मुझे भी बहुत प्यार है वीरा पर खून का नहीं गुलाल का हुआ, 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 हुआ.. ...... तेरी मा ने तेरे लिए एक लड़की पसंद की थी वो अब तक तेरा इंजार कर रही है जा थग्या यार ऐसे भी बहुत लेट हो गया शादी करने क्या हुटर्ण